नमस्कार दोस्त, मैं इस वीडियो को देखने का बहुत बहुत सुक्रिया मैं आपको बहुत जरूरी जनकारी 18 करेट गोल्ड और 22 करेट गोल्ड प्यूरिटी पे देने जा रहा हूं वीडियो को पूरा देखिएगा और बिल्कुल भी इसकिप मत किजिएगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो दोस्तो हम सभी गोल्ड खरीदते हैं तो कैसे जानेंगे कि कौन सा गोल्ड अच्छा है 18 करेट गोल्ड और 22 करेट गोल्ड में क्या अंतर है कौन सा गोल्ड का ओर्नामेंट 18 करेट का है का कन का गोल्ड का और्नमेंट 22 क्रेट का है दोस्तो mommaarيट में इस समए standard gold ornament दो तरह के मिलेंगे 1 18 क्रेटए और 1 22 क्रेटए कुछ कुछ सहर में आपको 20 क्रेटuration का gold ornament भी मिल जाएगा लेकिन जैनरली 18 क्रेट और 22 क्रेटए ही मिल जाएगा दोस्तों, गोल्ड की ठग को खत्म करने के लिए सरकार हॉलमार्क लेकर आई, जिसके कारण मार्केट में गोल्ड का ठग दुकंदारों के द्वारा खत्म हो गया, तो 18 करेट गोल्ड ओर्नामेंट में जो हॉलमार्क होता है, उसमें आपको BIS 18 करेट 750 और जिस दुकान से आप समान खरीद रहे हैं, उस दुकान का मोहर होता है, जैसे अलंकार पेलेस का A.P. वैसे ही दोस्तों, 22 करेट का गोल्ड ओर्नामेंट में आपको हॉलमार्क मिल जाएगा, BIS 22 करेट, 916 और दुकान का मोहर, जैसे अलंकार पेलेस का A.P. दोस्तो आप भी गोल्ड खरीदते हैं तो खरीदने से पहले अच्छी तरह हॉल मार्क चेक करें बड़े बड़े सहरों में बहुत सारे दुकानदारों ने अपने दुकान में प्योरिटी चेक करने वाली मशीन लगाया है जिसमें आप जाकरके अपना समान चेक करवा सकते हैं यह 18 करेट का है यह 22 करेट का है तो दुकानदार से लेने के बाद अगर उसमें हॉल मार्किंग भी है तो भी आप जाकरके एक बड़ उस मशीन में अपना गोल्ड चेक करवा है ज्यादा चार्ज नहीं लगता है दोस्तों 50-60 रुपे या 100 रुपे के आसपास उसका चार्ज ये तो अगर आपको अपने समान में थोड़ा सा भी संकोच है या कुछ वैसा है तो आप जाकर के उस मसीन में अपना प्योरिटी चेक करवाई है 18 करेट का है या 22 करेट का है दो तो ये जनकारी आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा और मेरे वीडियो को देखने का बहुत बहुत सुक्रिया बहुत जल्दी मिलते हैं नहीं जनकारी के साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज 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 करें ताकी में ऐसे ही अच्छी अच्छी जनकारी नहीं नहीं जनकारी गोल्ड और सिल्वर के उपर आप लोको देशों को धन्यवार टेक क्यार